नमस्कार मैं हूँ सुचारता कुकरेती अब एक ऐसी खबर जो एटियम इस्तेमाल करने वाले हर शक्स के लिए जरूरी है पुने में पुलीस ने एटियम में ठंगी करने वाले गिरू का परदा फाश किया है ये गैंग माचिस की तीली की सहारे एटियम हैंक करके ठंगी की वारदात को अंजाम देता था पैसा निकालने वाले के जाने के बाद ये फसे हुए नोटों को बड़ी आसानी से निकाल लेता था ये गिरू एक महीने में 13 से जादा वारदातों को अंजाम दे चुका है पुरे इसे अरजय कामले की रिपोर्ट एक माचिस की तीली और ब्लेट की जरिया आपका पूरा बैंक अकाउंट खाली हो सकता है ये सुनकर हैरान मत हो ये पुरे की साइबर सेल ने एक ऐसे गिरू का परदाफास लिया है जो माचिस की तीली और ब्लेट की मदस से एटियम मशीन को हैंग करके लोगों को चपत लगा रहा था साइबर सेल ने गिरों के मुहमद अक्राम अंसारी और मुहमद खुर्शीद अंसारी नाम के दो लोगों को गिराफतार किया है पुलिस को एक महिने में 13 से ज्यादा ऐसी शुकायटे मिली कि पैसे निकालते वक्त एटियम मशीन हैंग हो गई पैसा निकलता नहीं था लेकिन कुछ देर बाद ट्रांजेक्शन का मैसेज आ जाता था नंबर डाला पैसे निकलने आया तो नंबर दबाया था लेकिन वो पैसा आई चने हम आन हो गया था तो पैसे आये ने कुछ भी ने 10-15 मिनिट के बाद बाएर जाने के बाद आमने देखा तो मैसेज आया कि हमारा 10,000 रुपई अकंड में से गया हूँ अब आपको दिखाते हैं कैसे ये गिरो वारदात को अंजाम दे रहा था माचिस की तिल्ली को जो यहां पर Counter P 8 दिकाया गया है उसमें Left zor बटन के left side का जो बटन होता है उसके अंदर यह माचिस की तिल्ली डाल देता है इस तरह से इस सी system slow हो जाता है जब आप कुं fraction यह बटनियां पर 속 प्रेश करेंगे तो बटनको कोई भी प्रेस नहीं हो सकता माचिस की तिल्ली लगाया है उस माचिस के तिल्ली को इस ब्लेड से निकाल देता है इस तरह से इस तिल्ली को माचिस ब्लेड से निकाल देता है जब यह तिल्ली निकल जाने के बाद सिस्टीम फिर से वर्क करने लगता है ग्राक के पीछे जो आरोपी खड़ा होता है वो सबसे पहले ग्राक ने दबाया हुआ दबाया हुआ पिंज होता है वो देख लिया होता है उसके बाद यस बटन दबा के अगला ट् गिरोह पकड में तब आया जब साइबर सेल के एक कॉंस्टिबल आदेश चलवा दी, पुड़े के शिवाजी नगर इस्थित केंडरा बैंक के एटियम से पैसे निकालने पहुचे एटियम के अंदर दो लोग को छेड़ चाल कर रहे थे, कॉंस्टिबल को जब शक हुआ तो उसने दोनों आरोपियों से पुश्टाज की, पहले तो वो आनाकानी करते रहे जब कॉंस्टिबल ने सकती की तो अपना गुना कभूल कर लिया पकड़े के दोनों आरोपी यूपी के रहने वाले हैं, अब तक इन्होंने एक ही एटियम से 30,000 रुपे तक निकाले हैं पुलिस को शक है कि इस गिरोह के लोगों ने दूसरे शहरों में भी वार्दात को अंजाम दिया है, अब पुलिस पुश्टाज करके इन साथियों के तलाश में जोट कई है से एटियम से लोगों के पैसे चुराय है, टैमेरों सोरज के साथ अजय कामले इंडिया टीवी पुने